दोस्तों अगर आप कम लागत में कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप प्रिंटिंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं और इसका मेन कारण अलग अलग प्रोडक्ट्स की पैकेजिंग, लेबलिंग और प्रिंट मीडिया का बढ़ता उपयोग है। और दोस्तों offset printing business printing business का ही एक पार्ट है और अगर आप सही जगह से छोटे लेवल पे इस बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो आप काफी अच्छे पैसे बना सकते हैं। दोस्तों आपने देखा होगा कि हर घर में शादियां होती हैं और शादी के कार्ड्स की जरूरत होती है ताकि मेहमानों को इन्विटेशन दिया जा सके। इसके लिए printing press से कार्ड छपवाए जाते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा कि न्यूज़पेपर के साथ कई प्रोडक्ट्स और कंपनियों के एडवर्टाइज के लिए पम्पलेट आते हैं। यही नहीं, आपने देखा होगा कि कई दुकानों के विजिटिंग कार्ड बनाए जाते हैं या कई दुकानों की ओपनिंग के या ऑफर्स के बारे में बताने के लिए पम्पलेट बांटे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों स्कूल या कॉलेज के लिए नोटबुक या किताबें, मैगजीन्स, लेटर पैड प्रिंट किए जाते हैं। अलग अलग तरह के कंपनी के प्रोडक्ट के लिए लेबल प्रिंट किए जाते हैं। नए साल पे कैलेंडर या डायरी बनाई जाती है। Ice cream, paper bag, paper cup, non woven bag और भी दूसरी इंडस्ट्री द्वारा उनके डिजाइन कपड़े या पेपर पे प्रिंट किए जाते हैं। और ये सारे काम आप ऑफसेट प्रिंटिंग मशीन के जरिए कर सकते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि ऐसी कोई भी चीज जो प्रिंट हो सकती है उसे ऑफसेट प्रिंटिंग मशीन के जरिए प्रिंट किया जा सकता है। आपने देखा होगा कि आपके नजदीकी बाजार में printing press की दुकानें होगी जहां पर यह छपाई का काम होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे घर बैठकर ये काम शुरू कर सकते हैं और इसके लिए क्या क्या जरूरी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और फिर भी कोई सवाल अधूरा रह जाता है तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और ये एक बहुत ही अच्छा बिजनेस है जिसे आप थोड़ी सी पूंजी और अपनी सूझबूझ के साथ शुरू कर काफी अच्छी कमाई कर सकते हैं। आप अपने लोकल मार्केट में प्रिंटिंग की रिक्वायरमेंट को पता करें और कॉन्टैक्ट बढ़ाएं और साथ ही साथ ये भी चेक कर ले कि मार्केट में कंपटीशन कितना है ताकि बिजनेस में लॉस के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हो। दोस्तों इस बिजनेस को आप अपने आसपास कोई छोटी सी जगह किराए पे ले या फिर आप अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं। और छोटी सी जगह के साथ कंप्यूटर और मशीन को चलाने के लिए आपको एक कमर्शियल बिजली का कनेक्शन भी लेना होगा। दोस्तों अगर बात करें आप अपने बिजनेस की मार्केटिंग कैसे करेंगे तो आपके कस्टमर ही आपके बिजनेस का प्रचार करेंगे। जैसे मान लीजिए कि यदि कोई इंसान आपके यहाँ शादी का कार्ड प्रिंट करवाने आता है तो आप उनके कार्ड पे उनके मैटर के साथ आप एक साइड अपने printing press का नाम भी प्रिंट कर देंगे और उसके बाद वो कार्ड जहां जहां जाएगा आपके printing press का प्रचार अपने आप हो जाएगा। ठीक वैसे ही अगर कोई आपके पास पंपलेट छापने के लिए देता है जिससे वो न्यूज़पेपर के जरिए अपने बिजनेस या प्रोडक्ट का प्रमोशन करना चाहता है तो उसके साथ साथ आपके भी printing press का प्रमोशन हो जाएगा। शुरुआत में आप अपने रिलेटिव या नजदीकी लोगों से संपर्क कर उन्हें कम रेट में अच्छी क्वालिटी के कार्ड छाप कर दे सकते हैं या अपने आसपास की दुकानों के विजिटिंग कार्ड बना सकते हैं। और दोस्तों ये एक ऐसा काम है कि कस्टमर खुद चल के आएगा आपके पास और आपको केवल अपनी प्रिंट की क्वालिटी और फील्ड वर्क पे ध्यान देना होगा और ऐसे ही धीरे धीरे आपके कस्टमर बनते चले जाएंगे और मार्केट में अपनी एक जगह बना पाएंगे। दोस्तों अगर बात करें इस बिजनेस को शुरू करने की तो इसे शुरू करने से पहले आपको कंप्यूटर चलाने आना चाहिए जिससे कि आप कस्टमर का डिजाइन बना के उसे प्रिंट कर सकें। और इसके लिए आपको 3 सॉफ्टवेयर चलाने सीखने होंगे जैसे कि Corel Draw, फोटोशॉप और पेज मेकर। और दोस्तों आपके एरिया में ऐसे बहुत से कंप्यूटर इंस्टीट्यूट होंगे जहां से आप 3 महीने का या फिर 6 महीने का डिप्लोमा कर ये 3 सॉफ्टवेयर चलाना सीख सकते हैं। या फिर आपको कोई कंप्यूटर ऑपरेटर रखना होगा अपने बिजनेस के लिए जिसको कोरल ड्रॉ चलाना आता हो और विजिटिंग कार्ड, शादी कार्ड और दूसरे डिजाइन को कंप्यूटर के अंदर बनाना आता हो। इसके बाद आपको डिजाइन बनाने के लिए कंप्यूटर, प्रिंटर, स्कैनर, प्रिंट निकालने के लिए प्लास्टिक कोटेड पेपर और अलग अलग साइज के स्टेपलर की जरूरत होगी। दोस्तों कंप्यूटर आपको अच्छी क्वालिटी का 15 से 20 हजार रुपए में मिल जाएगा और आपको मार्केट में ऐसे प्रिंटर मिल जाएंगे जिनके जरिए आप स्कैन और प्रिंट दोनों कर सकते हैं। और आपको ये प्रिंटर अच्छी क्वालिटी का 8 से 10 हजार रुपए में मिल जाएगा। और प्रिंट निकालने के लिए आपको पीई कोटेड पेपर की भी जरूरत होगी जिसे मास्टर पेपर भी कहते हैं। और हमें कंप्यूटर से डिजाइन बनाने के बाद प्रिंटर के जरिए इसी मास्टर पेपर पे प्रिंट करना होता है और फिर इसी मास्टर पेपर को हमें प्रिंटिंग मशीन में लगा देना होता है, जिसके जरिए प्रिंटिंग मशीन वैसे ही मैटर प्रिंट कर देती है। और ये मास्टर पेपर आपको बाजार में 900 से 1000 का एक पैकेट मिल जाएगा और आप एक मास्टर कॉपी के जरिए 1000 से 2000 पीस बड़े आराम से प्रिंट कर सकते हैं। और वहीं बात करें इस सारे सामान के टोटल लागत की, तो दोस्तों आपको ये सारा सामान 40 से 50 हजार के अंदर आ जाएगा। दोस्तों अगर आप छोटे लेवल पे इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप एक जगह से डिजाइनिंग का काम शुरू करें और इसके साथ ही साथ प्रिंटिंग के ऑर्डर पकड़ें और खुद से डिजाइन कर उन्हें किसी दूसरे प्रिंटर से प्रिंट करवाकर कस्टमर को दें और केवल मार्जिन कमाएं। इससे दूसरे प्रिंटर क्या रेट ले रहे हैं, क्या क्वालिटी की प्रिंटिंग कर रहे हैं, कौन सी मशीन इस्तेमाल करते हैं, ये सब बातें आप जान जाएंगे और कस्टमर को कैसे खुश करना है ये भी आप सीख जाएंगे। और जब आपको महीने में ज्यादा प्रिंटिंग का ऑर्डर मिलने लगे तब आप प्रिंटिंग मशीन लगाने की सोचें। इस तरह आपका ज्यादा नुकसान भी नहीं होगा और आप अपने काम को बढ़ाने के पैसे भी बना सकेंगे। और कोशिश करें कि मशीन लेने से पहले आप किसी प्रिंटिंग शॉप पर 1 से 2 महीने काम करें और भले ही वो आपको काम करने के पैसे ना दें। इससे आप और अच्छे से समझ पाएंगे कि आपको बिजनेस कैसे शुरू करना है और उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और हमें उस प्रॉब्लम को कैसे दूर करना है। वहीं दोस्तों अगर बात करें प्रिंटिंग मशीन की, जिसके जरिए आप बनाए हुए डिजाइन को प्रिंट करेंगे, तो इस मशीन का प्राइस 2.5 लाख से स्टार्ट होता है और आपको offset printing machine 2.5 लाख से 4 लाख में अच्छी क्वालिटी की मिल जाएगी। और अगर आपका बजट ज्यादा है तो आप 4 कलर, 6 कलर या 8 कलर की प्रिंटिंग मशीन भी खरीद सकते हैं। और अगर बात करें मशीन के साइज की, तो ये machine 18 by 25 inch, 18 by 28 inch, 20 by 30 inch, 22 by 32 inch या और भी अलग अलग साइज में मिल जाएगी। और वही मशीन को चलाने की ट्रेनिंग आप जहां से मशीन खरीदेंगे वहां से मिल जाएगी। कंपनी से एक इंजीनियर आएगा और 2 से 3 महीने तक आपको मशीन को चलाने की ट्रेनिंग देगा और उससे जरूरी सारी बातें बताएगा। और नॉर्मली सभी अच्छे सप्लायर टेक्निकल सपोर्ट देते हैं अपने कस्टमर को, या फिर आप मशीन खरीदने से पहले इसकी ट्रेनिंग ले सकते हैं। दोस्तों ऑफसेट प्रिंटिंग सबसे सस्ता प्रिंटिंग ऑप्शन है, यानी अगर आप किसी के लिए कोई पंपलेट या कार्ड प्रिंट करते हैं तो बाकी प्रिंटिंग से ये सस्ता पड़ता है। और ऑफसेट मशीन द्वारा आपको एक पेज प्रिंट करने में 10 पैसे से भी कम की लागत आती है, लेकिन ये मशीन एक पेज या 2 पेज प्रिंट करने के लिए नहीं है और इस मशीन के जरिए आप एक साथ हजारों या लाखों पेज प्रिंट कर सकते हैं। और अगर बात करें इस मशीन के स्पीड की, तो ये एक मिनट में 100 से 150 पेज प्रिंट कर सकती है और ऑफसेट मशीन के जरिए आप एक दिन में 1 लाख पेज तक प्रिंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप ऑफसेट मशीन के जरिए प्रिंटिंग बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो पहले मार्केट में पता कर ले कि किस टाइप के प्रिंटिंग की डिमांड ज्यादा है, यानी कोई पेपर बैग कंपनी आपके आसपास है या फिर नॉन वोवन बैग या फिर पेपर कप या फिर कोई और भी दूसरी इंडस्ट्री जिसको प्रिंटिंग की जरूरत पड़ती रहती है, और फिर उसके हिसाब से मशीन खरीदें। क्योंकि अगर आप किसी इंडस्ट्रियल एरिया में ऑफसेट मशीन लगाए इस बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो आप अपने ऑर्डर के साथ साथ अपने आसपास के कंपनी से भी ऑर्डर ले उनके प्रोडक्ट्स पे भी प्रिंटिंग कर सकते हैं। और इसके लिए आपको अपने आसपास के एरिया में थोड़ी सी रिसर्च करनी होगी। और अगर बात करें इस बिजनेस में लगने वाले रॉ मटेरियल्स की, तो आपको प्रिंटिंग मशीन के साथ साथ प्रिंटिंग के लिए इंक, मशीन में लगाने के लिए प्लेट्स और रबर ब्लैंकेट, पंपलेट छापने के लिए पेपर की सीट्स और शादी कार्ड और विजिटिंग कार्ड छापने के लिए प्लेन कार्डबोर्ड और डुप्लेक्स बोर्ड, प्लेट को क्लीन करने के लिए यूवी क्लीनर, इंक में मिक्स करने के लिए printing chemical, hose, two side tape और कुछ और जरूरी मटेरियल्स की जरूरत होगी, जिसे आप अपने पास के शहर से खरीद सकते हैं। आप पास के printing press में जाएं और वहां से पता करने की कोशिश करें और 2-4 लोगों से पूछें और उनमें से कोई ना कोई बता देगा कि आपको ये मटेरियल कहाँ मिलेगा और कहाँ से आप सस्ते में खरीद सकते हैं। या फिर आपको ऑनलाइन साइट पे भी इसके बहुत से सप्लायर मिल जाएंगे और इसकी ज्यादा जानकारी आप उनसे भी पता करके ले सकते हैं। या फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और वहीं दोस्तों अगर बात करें इस बिजनेस के प्रॉफिट मार्जिन की, तो आपका फील्ड वर्क जितना ज्यादा होगा और आपके लोगों से कॉन्टेक्ट जितने ज्यादा होंगे आपका प्रॉफिट भी उतना ज्यादा होगा। फिर भी अगर बात करें एवरेज प्रॉफिट की, तो बस आप ये समझ लीजिए कि आप 100 कार्ड के पीछे 150 से 200 रुपए का प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों प्रिंटिंग इंडस्ट्री काफी बड़ी है और अगर आप किसी इंडस्ट्री के लिए प्रिंट करते हैं तो प्रिंटिंग के बिजनेस से आप 40 से 50% का भी प्रॉफिट मार्जिन कमा सकते हैं। और अगर आप प्लानिंग के साथ इस बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो आप काफी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। छोटे लेवल से अपने बिजनेस की शुरुआत करें और मार्केट की जरूरत को समझें और उसके हिसाब से अपने बिजनेस को बढ़ाएं। और आपको इस बिजनेस को शुरू करने में कोई भी परेशानी आती है तो आप हमसे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं और हम उसका तुरंत रिप्लाई करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नए नए बिजनेस आइडियाज पहुंचे सबसे पहले आपके पास।